जै किसान साथियों डॉक्टर पुनिस सिसोधिया यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है एफिट्स जिसको हिंदी में हम माहू या चैपा भी कहते हैं हमारी फसलों को काफी ज़्यादा हानी पहुचाता है सबसे ज़्यादा यह जो सरसों कुल की फसले होती हैं उनको हानी पहुचाता है इसको हम सकिंग पेच्ट की यानि की रस्चूसक कीट जितने भी आते हैं उसकी कैटेग्री में इसको रखते हैं यदि इसके हम समय पर रोक थाम ना करें तो जब इसकी ज़्यादा अटेक इसका हमारे पौदों पर हो जाता है तो पौदे की जो पत्या हैं वो धेरे-धेरे पेली पढ़के और मुर्जाने लगती हैं और सूख जाती हैं इसका असर हमारे पौदे की ग्रोथ पर भी पढ़ता है और उसके बाद प्रोडक्समन पर भी इसका असर पढ़ता है तो इसकी रोक थाम के लिए जो आप जेविक खेती करते हैं और गनिक फार्मिंग करते हैं तो इसकी रोक थाम के लिए हम जो साथ तरे की पत्यों का जो हम इंसेक्टिसाइड बनाते हैं गोमुत में डाल कर यदि आप नहीं जानते तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूगा आप चाहें तो हम जाकर विजिट कर सकते हैं तो एक लिटर तो हम वो लेते हैं जो हम साथ तरे की पत्यों से जो इंसेक्टिसाइड बनाते हैं एक लिटर वो लेते हैं और एक लिटर हम खटी लसी जो हमारी दस या पंदर दिन पुरानी हो खटी हो जितने ज़्यादा पुरानी हो उससे ज़्यादा और अच्छी रहेगी तो एक लिटर वो लेंगे दो लिटर एक टंकी में डालका 16 लिटर की में और उसके बाद उसे पानी से भर कर योदि हम स्प्रे करते हैं तो एफिट्स आपके एक या दो इस्प्रे में ही एफिट्स बिलकुल खतम हो जाएगा बहुत अच्छी दवाई है और एफिट्स ही नहीं जितने भी सकिंग पेस्ट हैं आपका वाइट फ्लाई हुआ वाइट फ्लाई एफिट्स और थ्रिप्स और माइट्स यह सभी को खतम कर देता है तो सभी के लिए सकिंग पेस्ट के लिए बहुत ही अच्छा है यादि आप और्गनिक फार्मिंग करते हैं तो आप इसका यूज कर सकते हैं उसके बाद यादि आप केमिकल फार्मिंग करते हैं रासाइनिक खेती करते हैं तो रासाइनिक में सबसे जो अच्छा है कॉन्फिडोर आता है जिसमें इमीडा क्लोप्रिट साल्ट होता है 17.8% SL आप वो डाल सकते हैं एफिट्स के लिए तो उसका आप 0.5 ml पर लीटर के हिसाब से कर सकते हैं यानि कि एक केदी आपके पास 16 लीटर की टंकी है तो उसमें आपको 8 ml डालना या दिपंद्रह किया तो भी 8 चलेगा तो 8 ml डाल कर आप स्प्रे करेंगे तो इससे छुटकारा मिल जाएगा उसके बाद जो थायमे थाउक साम आता है एक्टरा के नाम से और उसमें थायमे थाउक साम साल्ट होता है या आपको किसी और कंपनी का मिले तो आप वो भी ले सकते हैं लेकिन साल्ट वो ही हो हो साल्ट को आप ध्यान रखे तो उसका भी हम 0.5 ग्राम पर लेटर के हिसाब से स्प्रे करेंगे तो हमारा यह एफिट्स और जितने भी हमारे जो भी रस्चूसक कीट है वाइट फ्लाई, एफिट्स, थ्रिप्स, माइट्स को छोड़ कर इसमें माइट से कंट्रोल नहीं होता है लेकिन बाकी और सब इससे कंट्रोल हो जाता है तो किसान भाईयो यही था मेरा वीडियो एफिट्स पर यदि आपको जानकरी अच्छे लगी तो प्लीज लाइक कर दीजेगा और यदि आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सकाइब करतीजेगा ताकि आने वाली सभी लेटेश्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल जाए फिर मिलूँगा आपको किसी और नई जानकरी के साथ तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें धन्यवाद